दोस्तों, क्या आप जानते हो तारे कैसे बनते हैं? अगर नहीं तो आज हम इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं। रात में ऊपर आसमान में देखिए, आपको ऊपर टिमटिमाते तारे दिख जाएँगे। हमारे आँखों को बहुत भाते हैं ये तारे, लेकिन आसमान में छोटे से बिंदु के रूप में दिखने वाले तारे आखिरकार बनते कैसे हैं? कहाँ से आ जाते हैं ये तारे? जैसा कि आप जानते होंगे कि ये तारे दिखने में जितने भी छोटे लगे पर होते हैं बहुत बड़े, और इन तारों के बनने की प्रक्रिया भी कोई छोटी मोटी प्रक्रिया नहीं होती है। करोड़ों साल की प्रक्रिया के बाद ये अंतरिक्ष में चमकाने वाले तारे बनते हैं। तो चलिए जानते हैं कि ये तारे आखिरकार बनते कैसे हैं। निहारिकाएँ यानी नेबुला अंतरिक्ष में मौजूद गैस, धूल कण, हाइड्रोजन गैस और हीलियम गैस के बादल होते हैं, जो कि ब्रह्मांड में किसी जगह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण छोटे छोटे धूलकणों के आपस में इकट्ठा होने से बनते हैं। इसके अलावा ये तारों के मरते समय सुपरनोवा धमाके से भी निहारिकाएँ बनते हैं, यानी आपस में एक दूसरे के पास आकर एक गैसीय गोला बना लेते हैं। यानी निहारिकाओं के कण आपस में ही अपने ही ग्रेविटी के कारण एक दूसरे के पास आकर एक बहुत बड़ा गैसीय गोला बना लेते हैं। ऊर्जा के रूप में ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी को उत्सर्जित करते हैं। जैसे जैसे तापमान और दबाव बढ़ता जाता है, ये गोला घूमने लग जाता है। तारों के विकास में बने इस प्रथम चरण के निर्माण को प्रोटोस्टार कहते हैं। चूँकि ये एक विकसित तारे के पहले का स्टेज है, इसलिए इसे प्रोटोस्टार कहते हैं।
ये प्रोटोस्टार लगातार गैस, धूल आदि को अपनी तरफ अपने ग्रेविटी के द्वारा आकर्षित करता रहता है। धीरे धीरे ये प्रक्रिया आगे बढ़ती रहती है और एक समय ऐसा आता है कि ये प्रोटोस्टार अपने कोर में इतना द्रव्यमान इकट्ठा कर लेता है कि ये बहुत ज्यादा सघन हो जाता है। बहुत ज्यादा घना होने के बाद प्रोटोस्टार का कोर इतना ज्यादा दबाव और तापमान उत्पन्न करने लगता है कि ये अपने मध्य में स्थित हाइड्रोजन, जो कि असल में हाइड्रोजन का आइसोटोप ड्यूटेरियम होता है, को फ्यूज करने लगता है। हालाँकि ये बात इस बात पर निर्भर करता है कि कोई प्रोटोस्टार कितना ज्यादा मास अपने अंदर इकट्ठा कर पाता है। अगर कोई प्रोटोस्टार अच्छा खासा मास अपने अंदर इकट्ठा नहीं कर पाता तो वो एक भूरा बौना बन जाता है। अब जैसा कि जो प्रोटोस्टार काफी द्रव्यमान इकट्ठा कर लेता है, वो नाभिकीय सम्मिलन की क्रिया शुरू कर देते हैं। दो हाइड्रोजन के अणु आपस में मिलकर हीलियम के एक अणु बनाने लग जाते हैं। इससे उस प्रोटोस्टार जबरदस्त ऊर्जा और प्रकाश निकलता है, जिससे वो चमकने लगता है। और अब ये तारा एक मेन सीक्वेंस तारा बन जाता है। अब ये स्टार एक सघन कोर के साथ और उसके ऊपर चारों ओर प्लाज्मा की परत के साथ होता है, यानी अब ये एक विकसित तारे का रूप ले लेता है।
नाभिकीय ऊर्जा के कारण तारों के बाहर लगने वाले फोर्स और अंदर की ओर लगने वाले ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण तारे हमेशा संतुलन में रहते हैं। कोई तारा कितने समय तक ज़िंदा रहेगा यानी अस्तित्व में रहेगा, ये इस बात पर निर्भर करता है कि उस तारे के पास कितना ज़्यादा मास है। एक ज़्यादा मास वाला तारा जल्दी अपना ईंधन इस्तेमाल कर जल्दी मर जाता है। वही कम मास वाले तारे अपना ईंधन धीरे धीरे इस्तेमाल करने के कारण ज़्यादा समय तक जीते हैं।
आशा है यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर यह वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।